नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। मार्केट में जबरदस्त गिरावट है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि मार्केट 16,500 से लेकर और 19,500 के बीच रेंज करेगा। जो लोअर लिमिट है 16,500 का, वो शायद टूट भी सकता है अगर मार्केट ने ओवर रिएक्ट किया। देखिए इस समय ग्लोबल क्यूज बुरे हैं पर इतने भी बुरे नहीं हैं। नास्दाक जो कि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो गया था, उसका गिरना पहले से तय था। अगर वो गिरेगा तो ग्लोबल क्यूज भी थोड़ा बहुत कमज़ोर होंगे ही होंगे, लेकिन इंडिया के अर्निंग्स अच्छे आ रहे हैं। आप देख लीजिए Reliance, Hindustan Unilever, ICICI bank, earnings के मामले में बड़े कंपनियों की हालत बहुत अच्छी है। मिला जुला असर रहेगा इंडियन मार्केट पर। अभी जो इस समय गिर रहा है पैनिक सेलिंग है। फेड के टैपरिंग की वजह से जो एक माहौल सा बना हुआ है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, तो उस पैनिक में सेलिंग ज़्यादा है और मुझे लगता है जल्द ही बाजार में रौनक लौटेगी। ये बजट का भी वीक है, फिर फेड का मीटिंग भी है, 26 तारीख को ही है। फेड ये निर्णय ले सकता है कि वो बॉन्ड को खरीदना कितना कम करेगा। बॉन्ड जब तक खरीदता रहेगा तब तक बाजार में लिक्विडिटी पंप होती रहेगी। बॉन्ड को खरीदना कम कर देगा, लिक्विडिटी कम हो जाएगी। इक्विटी मार्केट्स में पैसा लगना कम हो जाएगा, लोग इक्विटी मार्केट से निकाल कर उसको बॉन्ड में लगाना पसंद करेंगे। और हालत इतनी बुरी नहीं है, इससे ज़्यादा बुरी हालत तो मुझे लगता है कि पिछले महीने में गुजर चुकी है, 16,500 तक चला गया था। हाँ, अभी एफआईआई और डीआईआई की बिकवाली जो है ये कंसर्न का विषय है। मैं हमेशा आप लोगों से एक बात कहा करता हूं कि 50% खरीदिए, 50% पैसा बचा के रखिए स्टॉक का। तो अभी मेरे ख्याल से आपको काफ़ी काम आ रहा होगा, क्योंकि अगर 50% पैसा आपने बचा कर रखा होगा तो डेफिनेटली आपको लोअर लेवल्स पे खरीदारी का मौका बाजार दे रहा है। देखिए मेरे कई सारे स्क्रीनर्स हैं और ये स्क्रीनर्स काफ़ी स्ट्रिंजेंट कंडीशंस के साथ मैंने बनाए हुए हैं और टाइम टू टाइम नए स्क्रीनर्स भी बनाता रहता हूं मैं। इन स्क्रीनर्स के पैरामीटर पर बिल्कुल सोने जैसे खरे कई सारे शेयर्स आपको मिल जाते हैं, काफ़ी करेक्टेड प्राइस पर मिल जाते हैं। तो देखिए मैंने कौन-कौन से पैरामीटर्स लगाए हैं, जरा ध्यानपूर्वक देखिए। देखिए ये पहला कंडीशन है डाउन फ्रॉम 52 वीक हाई, 20% से ज़्यादा जो अपने 52 वीक हाई से नीचे आ चुके हैं। Debt to equity ratio 1 से कम होना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा डेट भी नहीं होना चाहिए उन पर। तीसरा है price to earning, PE ratio जो है 45 से कम होना चाहिए। चौथा है रिटर्न ऑन इक्विटी, ये 15 से ज़्यादा होना चाहिए। और पांचवा है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये भी 15 से 15 से ज़्यादा होना चाहिए। सिक्स्थ कंडीशन है मार्केट कैपिटलाइजेशन 100 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए। और सेवेंथ कंडीशन है सेल्स ग्रोथ 15% से ज़्यादा होना चाहिए पिछले क्वार्टर का। और आठवां है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी 15% से ज़्यादा होना चाहिए। नौवां है प्रॉफिट ग्रोथ 3 इयर्स का, ये भी 15% से ज़्यादा होना चाहिए। दसवां है प्रॉफिट ग्रोथ पिछले क्वार्टर का 15% से ज़्यादा होना चाहिए। सारे कंडीशन एक से एक भयंकर। सेल्स ग्रोथ पिछले 3 साल का, वो भी 15% से ज़्यादा होना चाहिए। फिर बारहवां कंडीशन मैंने लगाया फ्री कैश फ्लो 3 साल का 50 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए। तेरहवां कंडीशन लगाया free cash flow last year 20 crore से ज्यादा होना चाहिए। Last but not the least, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा इस बात पर। 3 साल पहले का जो नेट ब्लॉक था उसका डबल होना चाहिए आज का नेट ब्लॉक, यानी कि जबरदस्त कैपेसिटी एक्सपेंशन इसने किया हो। और या फिर net block plus capital work in progress अभी का जो है that should be 1.5 times net block preceding year plus capital work in progress preceding year. मतलब आज का जो नेट ब्लॉक है plus capital work in progress है वो डेढ़ गुना होना चाहिए जो पिछले साल का net block plus capital work था। जबरदस्त कैपेसिटी एक्सपेंशन हुआ हो, ये कंडीशन है बेसिकली। इनमें मैंने इस तरह से लगाया है कि जो सबसे ज्यादा डाउन है वो सबसे टॉप पर है। तो टॉप पे है टाटा स्टील लॉन्ग जो कि अड़तीस उनचालीस परसेंट करेक्ट हो चुका है। दौलत इन्वेस्टमेंट सैंतीस परसेंट करेक्ट हो चुका है, ये अपने 52 वीक हाई से करेक्ट हो चुके हैं। एंटोनी वेस्ट 30 परसेंट करेक्ट हो गए। पीआई इंडस्ट्रीज उनतीस तीस परसेंट करेक्ट है। Heranba industries twenty seven percent, Mastek twenty six point six percent, Divis lab twenty five point two percent, ADF foods twenty two percent, DeepakNitrite twenty one percent, India pesticides eighteen percent के आसपास करेक्ट हो गया है। गोफिक गोफिक बायोसाइंस 12.87% करेक्ट हो गया है। शेयर इंडिया 11.69% और आर एच आई मैग्नेसिटिका ये 8.03 करेक्ट हो गया है। देखिए, चूंकि मार्केट में इस समय गिरावट बहुत ज़्यादा है तो स्टॉक्स मैं ऐसे आपको बताऊंगा, आपका कॉन्फिडेंस अपने स्टॉक्स पर बना रहे। तो देखिए, इसमें सबसे जो तगड़ा स्टॉक मुझे लगता है वो है Divis lab. Divis lab already 25% correct हो चुका है, बहुत मार झेलने के बाद ही ये करेक्ट हुआ है। अदरवाइज मैं देख रहा था इसको कि बड़े-बड़े MARKET FALL में भी अपना पाँच हज़ार अड़तालीस सौ के आसपास अपना लेवल मेंटेन कर रहा था। चार हज़ार छप्पन रुपये पर मिल रहा है। हो सकता है मार्केट और गिरे तो आपको शायद और बेहतर प्राइसेस पर ये मिल पाएगा। नेक्स्ट स्टॉक है DEEPAKNITRITE, केमिकल सेक्टर का जबरदस्त स्टॉक। इसमें देखिए, इसमें करीब करीब 21-22% का ऑलरेडी करेक्शन आ चुका है, शायद इससे नीचे भी आ सकता है करेक्शन। मुझे ये अठारह उन्नीस सौ तक जाता हुआ दिखाई देता है अगर बहुत करेक्शन हुआ तो। बहुत सारी कंट्रीज जो China plus one policy adopt कर रही हैं, यानी कि चाइना से जो सप्लाई था वो तो था ही, उन, उनको उसके अलावा भी एक सप्लायर चाहिए, तो इंडिया काफ़ी बढ़िया है इस मामले में। और DEEPAKNITRITE को इस बात का बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है क्योंकि चाइना में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जो बंद हुई हैं उसकी वजह से जो वो डिमांड शिफ्ट हुआ है उससे DEEPAKNITRITE काफ़ी फ़ायदा आगे चलकर ले सकता है। देखिए, नंबर तीन पर है मास्टेक। मास्टेक हालांकि एक छोटी कंपनी है, मार्केट कैप इसका लगभग आठ हज़ार करोड़ के आसपास है, लेकिन बढ़िया कंपनी है। पीई देखिए 29 के आसपास है और 2693 पर मिल रहा है। मार्केट के गिरावट में हो सकता है आपको कहीं तेईस सौ रुपये तक, बाईस सौ रुपये तक भी ज़्यादा दिखाई दे। मास्टेक करीब करीब चौंतीस सौ के प्राइस से गिरता हुआ अभी छब्बीस सौ के आसपास मिल रहा है आपको।
ऑलरेडी काफ़ी करेक्शन आ चुका है, आप देख सकते हैं सत्ताईस परसेंट का करेक्शन आ चुका है और मुझे लगता है करेक्शन अभी और भी हो सकता है, बाईस सौ तक जा सकता है। ये मिड कैप है, मिड कैप में थोड़ा गिरावट ज़्यादा हो सकती है, लेकिन आप इसको यहाँ पर 40 परसेंट ही खरीदिए। टारगेट्स दिखाता हूँ टिकट टेप पे। वैसे तो डिविस लैब आज चार हज़ार छप्पन पर इसने क्लोजिंग दी है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर पीक इसने लगभग बयालीस सौ का बनाया था, फोर्टी वन हंड्रेड नाइन्टी का, और लो बनाया था इसने थर्टी सेवन हंड्रेड एटी एट का। तो ऑलरेडी काफ़ी नीचे आज ये गया था। जनवरी 2023 के लिए जो इसके टारगेट दिए जा रहे हैं, हायर साइड पे इकसठ सौ अठासी, लगभग सिक्सटी टू हंड्रेड के आसपास का यहाँ पर प्राइस बताया जा रहा है, जो कि यहाँ से 53 परसेंट के आसपास अप है। मीडियन भी देखें तो fifty three hundred twenty six rupees का प्राइस बताया जा रहा है, जो कि यहाँ से 31 परसेंट अप है, और लोअर साइड पे तैंतीस सौ पचहत्तर, जो कि यहाँ से लगभग 17 परसेंट के आसपास डाउन है। नेक्स्ट स्टॉक है DEEPAKNITRITE। 11 एनालिस्ट इसको कवर कर रहे हैं और 73 परसेंट का मानना है कि आप इसमें बाय करके चल सकते हैं। मुझे लगता है कि अगर बहुत बाजार गिरेगा भी तो 1800 से 1900 तक आपको DEEPAKNITRITE मिल जाएगा। तो पैसे को बचा कर रखिए और जो इसका टारगेट है मीडियन टारगेट 2576, इससे स्टिक करके चलिए। मुझे लगता है कि यहाँ कम से कम आपको 20-25 परसेंट का फ़ायदा हो सकता है। तीसरा स्टॉक है हमारा मास्टेक। मास्टेक का फोरकास्ट मैं आपको दिखाता हूँ। हायर साइड पे पैंतीस सौ उन्नीस रुपये का टारगेट बताया जा रहा है, जो कि यहाँ से लगभग 30-31 परसेंट ऊपर है। मीडियन भी देखें तो बत्तीस सौ पैंतालीस रुपये का टारगेट है, जो कि यहाँ से लगभग 21 परसेंट ऊपर है, और लोअर साइड पे उनतीस सौ बहत्तर, two thousand nine hundred seventy two का, जो कि यहाँ से 10 परसेंट ऊपर है। तो यहाँ पर डाउन साइड तो बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर अपसाइड ही अपसाइड है। फिर भी मैं आपको कहूँगा कि थोड़ा कॉशियस रहिएगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी स्टॉक्स फॉल कर रहे हैं, गिर रहे हैं वर्ल्ड वाइड। तो यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी के सारे स्टॉक्स आपस में कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर आप देखिए छब्बीस सौ तिरानवे रुपये का प्राइस अभी है, लेकिन ये गिरकर मुझे लगता है कि बाईस सौ के आसपास भी जा सकता है। तो इसको आप निचले लेवल के लिए भी पैसा डेफिनेटली बचा कर रखिए। देखिए वीडियो नंबर 317 में 14 जनवरी को मैंने मिष्ठान फूड्स बताया था आपको ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ पर, और वो सिर्फ सात दिनों के अंदर बढ़कर 37.5 पर आ गया। आपको 40 परसेंट का जोरदार गेन मिल चुका है यहाँ पर सिर्फ पिछले सात आठ दिनों में। वीडियो नंबर 324 में 18 जनवरी को मैंने एंजल वन बताया था आपको तेरह सौ अंठावन रुपये के प्राइस पर, 1358 पर, जो बढ़कर 1490 के पीक को टच कर गया विद इन टू डेज। और इसमें जो गेन मिला है आपको करीब करीब 10 परसेंट का जोरदार गेन मिला है यहाँ पर। वीडियो नंबर 319 में 15 जनवरी को मैंने टिन प्लेट बताया था आपको तीन सौ इक्कीस रुपये पर, और 18 परसेंट का गेन थ्री ट्रेडिंग सेशंस में, थ्री डेज में आपको मिल गया है।
क्योंकि इसने तीन सौ बिरासी का पीक टच कर लिया है। धनुका एग्रीटेक मेरे रिकमेंडेशन के बाद एक ही दिन में 18 परसेंट इंक्रीज हुआ था। बेयर क्रॉप साइंस लगातार तेजी रही है और 9 परसेंट के आसपास का गेन यहाँ पर आ चुका है। महाराष्ट्र स्कूटर्स में 9 परसेंट का गेन आपको मिल चुका है। इंडो स्टार कैपिटल में एक ही दिन में 14 परसेंट मिल गया था आपको। प्रिज्म जॉनसन में दो तीन दिन के अंदर 14 परसेंट मिल गया था। गोकुल एग्रो मैंने दिखाया था आपको 12 परसेंट की तेजी एक दिन के अंदर अंदर। और टेरास्कोप वेंचर जब मैंने आपको बताया था उसके बाद फिर से 40 परसेंट इंक्रीज कर गया है। वैसे तो ये करीब करीब 200 परसेंट का गेन ऑलमोस्ट दे चुका है। मैंने 1.92 पर आपको बताया था और आज ये छह रुपये के आसपास हो गया है। 200 परसेंट से ऊपर का गेन टेरास्कोप वेंचर्स में आ चुका है। तो ये कुछ ऐसे स्टॉक थे जिन्होंने पिछले 10-15 दिनों के अंदर अंदर मेरे रिकमेंडेशन के बाद धमाका करके दिया है। देखिए, हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो पैटर्न मेंबर्स के लिए है और इसमें कई सारी फैसिलिटीज हम देते हैं। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर बनना चाहते हैं तो ये आपके सामने मोबाइल नंबर है triple eight two eight five four six nine six. हमारा एक ईमेल आईडी भी है top share ideas at the rate Gmail dot com. Patron member name और मोबाइल नंबर ये लिखकर आप मुझे मैसेज कर दीजिए या ईमेल कर दीजिए, हमारी टीम आपको कांटेक्ट कर लेगी। कि मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूं और ये सिर्फ मैं अपना नॉलेज आपके साथ शेयर करता हूं, मैं कोई बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं देता। तो ये था हमारा वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। जय श्री राम।